साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari भारत में। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं रेलवे के अंदर एक और वैकेंसी आई है। कुल मिलाकर तीन हज़ार प्लस पदों पर यह भर्ती निकली है, जिसका विज्ञापन जारी हुआ है। क्या है इसका चयन प्रक्रिया, फीस, सैलरी, इन सभी के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक महत्वपूर्ण सूचना। दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगर आप नाइन से लेके ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट हैं या फिर आईआईटी जेई की तैयारी कर रहे हैं, नीट की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप डिफेंस के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कहने का मतलब अगर आप मैथ पढ़ते हैं, फिजिक्स पढ़ते हैं, केमिस्ट्री पढ़ते हैं या फिर बायोलॉजी पढ़ते हैं, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं, तो आप ये दिख रहा है आपको फिलो ऐप, आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और ये ऐप प्ले स्टोर पर है, ये इसको भी आप यहाँ से इंस्टॉल करके आप अपना कोई भी क्वेश्चन लीजिएगा और उसको बस क्रॉप करके इस पर डाल दीजिएगा। विद इन सिक्सटी सेकेंड्स के अंदर आपको साठ सेकंड के अंदर आपके सवाल का आपको जवाब मिल जाएगा। इसकी रेटिंग भी अच्छी है, फोर पॉइंट फाइव रेटिंग है। लगभग एक लाख स्टूडेंट्स ने अभी तक इसको डाउनलोड किया है। तो आप भी इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो दोस्तों देख लेते हैं आज की जो रेलवे की न्यू वैकेंसी आई है इसके अंदर क्या है। रेलवे में तीन हज़ार टीसी एक हज़ार गार्ड के भर्ती होंगे। तो इसका क्या क्या प्रोसेस है मैं आपको सब कुछ दिखा देता हूँ। रेलवे बोर्ड ने बहुत बड़ी एक खुशखबरी दी है। तो दोस्तों देख लेते हैं सबसे पहले Indian railway TC ticket collector 2021 recruitment. Recruitment organisation है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड, इसको आपका मतलब इस भर्ती को कराने वाला है। बात करें इंडियन रेलवे की वैकेंसी डिटेल्स के बारे में तो कुल मिलाकर 2500 पदों पर ये भर्ती निकली है, जिसमें कौन-कौन से पोस्ट हैं। टिकट कलेक्टर यानी कि टिकट क्लर्क टीसी के पद हैं, ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर के और Goods Guard, यानी कि इन तीन पोस्ट पर ये वैकेंसी निकली हुई है। बाकी इसके अंदर अगर हम बात करें तो आप इसका फॉर्म ऑनलाइन मोड पर भी और ऑफलाइन मोड पर भी दोनों तरीके से आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। कौन-कौन इसमें फॉर्म भर सकता है? मेल और फीमेल दोनों प्रकार के अभ्यर्थी इसके अंदर फॉर्म भर सकते हैं। जबकि बात करें ऑल इंडिया जॉब्स है, कोई भी इसके अंदर किसी भी स्टेट का अभ्यर्थी इसमें फॉर्म भर सकता है। आरआरबी टीसी रिक्रूटमेंट 2021 के अंदर जो सैलरी रहती है, जो पे स्केल रहता है, वो रहता है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार रुपये पर मंथ की जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो इसके अंदर है। एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस की बात करें तो जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो इसमें पाँच सौ रुपये का शुल्क आपसे लिया जाता है, जबकि एससी एसटी कैटेगरी के लिए शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट के लिए इसमें ढाई सौ रुपये का शुल्क आपसे लिया जाएगा। एज लिमिट की बात करें तो इसमें जो एज लिमिट है, candidates age limit should be eighteen to thirty five years, अठारह से पैंतीस वर्ष के अभ्यर्थी इसके अंदर फॉर्म भर सकते हैं। ओबीसी कैटेगरी में अठारह से अड़तीस वर्ष के अभ्यर्थी फॉर्म भर सकते हैं, जबकि schedule caste, schedule tribe, SC ST के जो अभ्यर्थी हुए हैं वो अठारह से चालीस वर्ष के अभ्यर्थी इसमें फॉर्म भर सकते हैं। आपकी जो एज है एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से काउंट की जाएगी।
एज रिलैक्सेशन भी इसके अंदर देखने को मिलता है। OBC, SC, ST, EWS, EWS के अंदर तो नहीं मिलता, लेकिन एससी एसटी के लिए पाँच साल का और ओबीसी कैटेगरी के लिए बात करें बैकवर्ड क्लासेस के लिए थ्री ईयर का आपको इसके अंदर एज रिलैक्सेशन देखने को मिलता है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस बहुत आसान है। ऑनलाइन परीक्षा होगी, चिकित्सा जांच यानी कि आपका मेडिकल होगा, दस्तावेज सत्यापन, व्यक्तिगत साक्षात्कार, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और साक्षात्कार होगा, इंटरव्यू होगा। इसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट लगेगी। अगर आप इसमें क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपका सिलेक्शन तय है। रेलवे टिकट के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो शैक्षिक योग्यता इसके अंदर दसवीं बारहवीं पास होना चाहिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो equivalent from recognised board university institution से आपके पास कुछ ना कुछ इसके बराबर का होना चाहिए। Other education qualification go to official notification पर आप इसकी पूरी डिटेल देख सकते हैं। ये वैकेंसी आने वाली कब है तो इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। आरआरसी टिकट कलेक्टर की, टिकट क्लर्क की जो वैकेंसी निकली है इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। आप अगस्त के अंदर इसकी ऑनलाइन सबमिशन की एप्लीकेशन फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा, जबकि लास्ट डेट की बात करें दोस्तों तो इसमें सितंबर 2021 तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। एडमिट कार्ड और एडमिट कार्ड और एग्जाम डेट के बारे में अभी भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है। जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर उसको भी डिस्कस कर लिया जाएगा। दोस्तों आप सभी को बता दें, रेलवे के अंदर से मतलब ये 2500 पदों पर एक बहुत बड़ी वैकेंसी निकल कर आई है, जो कि railway ticket clerk ticket clerk और Goods Guard के पदों पर ये भर्ती निकली है। आपको कैसी लगी वीडियो को अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना तो यार बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप railway NTPC group D के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आपका कोई भी किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, within five to ten minutes आपके कमेंट का आंसर दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट कर, हाँ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, take care, bye bye, love you all.